दोस्तों मोस्ट वेलकम मेरे वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं यहाँ Ranveer Singh को लेकर हम बात करने वाले उनकी अपकमिंग फिल्म को लेकर हम भाई बात करने वाले हैं। बेसिकली दोस्तों आप सभी जानते हैं कि रणवीर जो सिंह हैं वो काफ़ी टैलेंटेड एक्टर हैं, बहुत सारी मूवीज़ में अलग अलग प्रकार के भाई वो करेक्टर रोल को निभाते हैं। तो बेसिकली अब हम बात कर रहे हैं एक ऐसी फिल्म के बारे में जिसको लेकर काफ़ी सारा भाई उन्हें ट्रोल किया जा रहा है और ट्रोल करने के पीछे कारण है यार जो काम भाई शाहरुख खान जिस फिल्म को करते हैं दोस्तों उस फिल्म में शाहरुख खान की जगह काम करना दोस्तों आप समझ सकते हैं कि कितना चैलेंजिंग काम होता है। भाई शाहरुख खान जहाँ खड़ा है उस जगह कोई दूसरा बंदा काम कर रहा है तो उसके लिए कितना भाई चैलेंजिंग होता है। आप जानते हैं कि शाहरुख खान ने डॉन वन और Don 2 के अंदर काम किया था और डॉन फ्रेंचाइजीज को भाई सातवें आसमान पर पहुंचा दिया था। जो फैन है वो बेसिकली इंतज़ार कर रहे थे कि भाई Don 3 कब आएगी, Don 3 कब आएगी। बट जिस दिन बड़ा शॉकिंग लगा कि एक छोटा सा वीडियो आता है और वहाँ पर भाई Ranveer Singh को दिखाया जाता है और फिर ये कहा जाता है कि शाहरुख खान इसके अंदर काम नहीं कर रहे हैं या शाहरुख खान को रिप्लेस कर दिया गया है। उसके बाद आपको पता है कि सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी भाई पैदा हो गई थी कि शाहरुख खान को रिप्लेस कर दिया भाई, ये तो बहुत बड़ी बात थी। लेकिन भाई आपको बताते हैं पूरी बात विस्तार से। लेकिन दोस्तों आप हमें सपोर्ट करें, चाहें और जल्दी से सब्सक्राइब करें, लाइक करें। तो दोस्तों आपको बात करने वाले हैं डॉन वन, Don 2 शाहरुख खान ने काम किया था और ज़बरदस्त काम किया था और शाहरुख खान का बहुत ज़बरदस्त भाई एक्शन अवतार देखने को मिला था और Priyanka Chopra को काफ़ी ज़्यादा भाई पसंद भी किया गया था उस मूवी के अंदर। तो फिर Don 3 के अंदर भी जो फैन थे मांग कर रहे थे कि Don 3 कब आएगी। लेकिन बेसिकली मैंने पहले ही बता दिया आपको कि वहाँ पर शाहरुख खान और आ, मांग कर रहे थे कि शाहरुख खान इस फिल्म के अंदर होना चाहिए। बट Faran Akhtar ने भाई इसको लेकर एक इंटरव्यू दिया था जिसमें ये बताया कि वो शाहरुख खान को रिप्लेस करने की औकात नहीं रखते हैं। उन्होंने कहा था कि शाहरुख खान और उनके बीच में वो आपसी सहमति से अलग हुए हैं क्योंकि उनकी जो स्टोरी थी, फिल्म की जो स्क्रिप्ट थी, कहानी थी, वो शाहरुख खान को उन्होंने सुनाई। बट उन्होंने कहा कि शाहरुख खान उस स्क्रिप्ट, उस कहानी से भाई सहमत नहीं थे। सो शाहरुख खान और मैं दोनों सहमति से अलग अलग हुए हैं। बाकी मैं शाहरुख खान को रिप्लेस करने की मेरी कोई औकात नहीं है। Faran Akhtar ने बिल्कुल सही कहा है दोस्तों, शाहरुख खान को रिप्लेस करने की औकात Faran Akhtar की दूर दूर तक भी नहीं है। भाई शाहरुख खान जहाँ आ जाए वहाँ उनको रिप्लेस करने की औकात किसके अंदर हो सकती है, आप जानते हैं यार बंदा क्या है। दोस्तों शाहरुख खान से बड़ा कोई टैलेंटेड कलाकार न तो कभी हुआ है न है, और दोस्तों मुझे लगता है होगा भी नहीं यार। आज आज के टाइम में शाहरुख खान का भाई जो जलवा चल रहा है, आपने देखा होगा पठान, जवान और डंकी, दोस्तों आप सोच भी नहीं सकते हैं दोस्तों, उनकी छोटी खबर एक एक पूरी पूरी हेडलाइन चुरा ली जाती है। उनकी फिल्म का अनाउंसमेंट दोस्तों नेट इंटरनेट हिला के रख देता है। भाई उस बंदे को कोई रिप्लेस कर सकता है? आप सोच सकते हैं कोई रिप्लेस कर सकता है? किसी के बाप में औकात नहीं भाई उस बंदे को रिप्लेस करके दिखा दे। तो Faran Akhtar ने बेसिकली कह भी दिया है कि मेरी औकात नहीं भाई रिप्लेस करने की। ठीक है Faran Akhtar, आपकी औकात होनी भी नहीं चाहिए क्योंकि जिस स्टार के दम पर आपने वन और टू डॉन फिल्म चलाई दोस्तों, वो उस उसी रोल को निभाना तो यहाँ Ranveer Singh के लिए भी काफ़ी सारा भाई चैलेंजिंग काम है और ये फिल्म बनाई जा रही है। Priyanka Chopra ने भी काफ़ी अच्छा रोल निभाया था, बट Priyanka Chopra की जगह भी अब आपको पता है कौन आया है, कियारा आडवाणी ने भाई जगह ले ली है बेसिकली। अब हम बात करते हैं इस फिल्म की जो शूटिंग है, अभी बहुत ही जल्द ही भाई इस फिल्म की शूटिंग स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर रणवीर सिंह ने भी कहा है कि भाई मेरे सामने बहुत बड़ा चैलेंजिंग है कि मैं शाहरुख खान की जगह काम कर रहा हूँ, तो मेरे ऊपर बहुत सारा प्रेशर भी है और मैं अपना बेस्ट दूंगा। दोस्तों बेस्ट दोगे रणवीर भाई तभी आप चल पाओगे, बेस्ट नहीं दिया तो आपको पता है कि कोई आपको दूर दूर तक पहुंचने वाला नहीं है। आप, आप एक कितनी बड़ी चैलेंजिंग काम यहाँ पर भाई Ranveer Singh ने लिया, आप शाहरुख खान की जगह काम कर रहे हैं तो आपको पता है कि कितना सारा प्रेशर है। तो वो रणवीर कह भी रहे हैं कि मेरे पर बहुत ज़्यादा प्रेशर है। भाई प्रेशर तो आपके ऊपर होना भी चाहिए क्योंकि आप, आप एक नई चुनौती, नई भूमिका को निभा रहे हैं। तो बेसिकली, अ, अब कियारा आडवाणी की इसके अंदर एंट्री हो चुकी है, फिल्म की शूटिंग अभी स्टार्ट होने वाली है। अब हम बात करते हैं कि भाई ये फिल्म आएगी कब, तो बेसिकली ये फिल्म अगले साल 2025 के अंदर आ रही है। तो ये, अ, आपको पता है कि जो फिल्म की स्टार कास्ट थी उसको बदल दिया गया है और कहानी है उसको भी चेंजमेंट कर दिया गया है। अब भाई देखने वाली बात होगी कि ये फिल्म कितना सारा कलेक्शन कर पाती है। और शाहरुख खान ने, अ, अब खुद इस फिल्म को छोड़ा है, उसके छोड़ने के बाद में Don 3 कितना सारा कलेक्शन कर पाती है और Ranveer Singh और, अ, कियारा आडवाणी क्या कुछ ऐसा काम कर पाते हैं भाई जो ऐसा लगे कि शाहरुख खान से कम से कम मुकाबला तो कर सकें कि शाहरुख खान ने इतना अच्छा काम किया था, हम कम से कम इतना, अ, काम कर रहे हैं। ये तो भाई देखने वाला समय बताएगा। लेकिन भाई आप क्या सोचते हैं कि आप Don 3 वो कलेक्शन कर पाएगी, वो चमत्कार कर पाएगी जो भाई शाहरुख खान ने किया था? तो दोस्तों लिखिए और स्टार्ट हो जाइए अपनी राय देना।